हेलो डॉक्टर।
दौड़ती भागती जिंदगी में रखिए अपनी सेहत का ख्याल। बीमारियों की असल जड़ से उनके उपचार तक। जानिए विशेषज्ञों की राय के साथ अपनी बीमारियों का सही उपचार।
हेलो डॉक्टर।
नमस्कार, आप देख रहे हैं DD HIMACHAL. स्वास्थ्य जानकारी लिए कार्यक्रम हेलो डॉक्टर में आप सभी का स्वागत है। आज की इस भागदौड़ भरी जिंदगी में हमारा शरीर एक मशीन की तरह कार्य कर रहा है। हम निरंतर आगे बढ़ते जा रहे हैं और जिसका खामियाजा हमारे शरीर को भुगतना पड़ता है। हमारे शरीर को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है और हम असहाय हो जाते हैं और उस समय हम निर्भर हो जाते हैं दवाइयों पर। परंतु आज चिकित्सा के क्षेत्र में फिजियोथेरेपी के माध्यम से हम जीवन की गुणवत्ता को बढ़ा सकते हैं। फिजियोथेरेपी आज हर क्षेत्र में, चाहे वो सामाजिक हो, भावनात्मक हो, फिजिकल हो या फिर मेंटल हो, हर क्षेत्र में अपने बहुत अच्छे से कार्य कर रही है। फिजियोथेरेपी क्या है, किस प्रकार से हम इसका लाभ प्राप्त कर सकते हैं, आज कार्यक्रम में हम इसी विषय पर बातचीत करेंगे। और बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ है physiotherapist doctor Shreya Sharma. Doctor Shreya, आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you ma'am, thank you so much for inviting.
Doctor Shreya, जिस तरह से हम फिजियोथेरेपी की बात करते हैं, ये एक चिकित्सा क्षेत्र का एक शब्द जो मुझे लगता है कि अपने आप में बहुत कुछ समेटे हुए है, बहुत ही एक विस्तृत क्षेत्र है, तो सबसे पहले इसके बारे में जानना चाहेंगे कि आखिर ये है क्या?
मैम, फिजियोथेरेपी हमारी मेडिकल फील्ड का एक ऐसा ब्रांच है जिसमें हम पेशेंट को किसी भी चोट, दर्द या बीमारी के बाद जो उसकी शरीर की ऊर्जा गई होती है या हम एनर्जी लॉस जिसे कहते हैं, उसे दोबारा से रीगेन करने में मदद करता है।
जी।
साथ में फिजियोथेरेपी का जो फिजियोथेरेपी है, अगर आपको पेन है, उस पेन से हम मेडिकल एविडेंसेस या प्रैक्टिस के थ्रू प्रॉपर डायग्नोसिस करके हम बताते हैं कि पेशेंट को क्या तकलीफ़ है और उसका हम कैसे निवारण करें, कैसे हम उसे पेशेंट को बाहर जल्दी से जल्दी निकालें। तो physiotherapy basically pain management movement है, आपकी बॉडी मूवमेंट्स है और उनको दोबारा से रीगेन करने में और पेन फ्री करने में फिजियोथेरेपी का रोल रहता है।
जी। जी, तो हम कह सकते हैं कि बिना दवाई के किस तरह से हम खुद ब खुद अपने शरीर को जो है फिर से उसी पोजीशन में पहुंचाएं जिसमें वो पहले था, जब आपको दर्द था उससे पहले, तो आपको वहां अपने शरीर को पहुंचाने के लिए जो है फिजियोथेरेपी हेल्प करता है। जी डॉक्टर श्रेया, बात करें हम इसकी महत्वता की मानव जीवन में, तो वो क्या रहती है, किस उद्देश्य के साथ जब व्यक्ति इसे अपनाता है तो वो क्या कुछ रहता है?
जैसे कि मैम, इम्पोर्टेंस ऑफ फिजियोथेरेपी एक बहुत ही हमें जानना होगा कि फिजियोथेरेपी एक ऐसी फील्ड है जहाँ पे हम पेशेंट को दर्द मुक्त कर रहे हैं।
जी।
यहाँ पे हम पेशेंट को चाह रहे हैं कि जिन दर्दों से वो गुजर रहा है या वो लॉन्ग टर्म दर्द मेडिसिन्स खा के, पेन किलर्स खा के बहुत टाइम से अपने आप इन चीज़ों से ट्रबल हो रहा है, तो हम इसमें फिजियोथेरेपी को without pain, without pain killers, without any surgical methods बताते हैं कि आप एक्सरसाइज के थ्रू, जो हमारी फिजियोथेरेपी में और फील्ड्स है, इलेक्ट्रोथेरेपी फॉर एग्जांपल, इसके थ्रू हम पेशेंट को बताते हैं कि बिना दवाइयों, बिना पेन किलर्स, बिना सर्जरी के भी फिजियोथेरेपी के थ्रू पेन्स जा सकती है। फॉर एग्जांपल जैसे हम बात करें कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, जैसे हम कंटिन्यूस मेडिसिन्स ले रहे हैं, हम कंटिन्यूस एक हमारा लाइफस्टाइल वैसा बन चुका है कि हमें पता ही नहीं है कि हमें दर्दें हो रही है, किस कारण हो रही है।
जी। जी।
तो फिजियोथेरेपी वहाँ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि हम कैसे एक्सरसाइज के थ्रू पेशेंट्स को बता रहे हैं कि आप बिना दवाइयों के भी सही हो सकते हैं।
जी। आ, बात करें हम इसकी ट्रीटमेंट की कि किस तरह की जो आप तकनीक, जिस तरह से आपने कुछ तकनीकों के बारे में हमें बताया है, तो इनकी तकनीकों के बारे में जानना चाहेंगे कि क्या-क्या आप स्टेप्स लेते हैं जिससे जो है फिजियोथेरेपी की जो उपचार है वो संभव हो पाता है।
मैम फिजियोथेरेपी में बहुत वैरायटी ऑफ टेक्निक्स है।
जी।
फिजियोथेरेपी सिर्फ एक्सरसाइज तक पहली बात लिमिटेड नहीं है।
जी।
इसमें हम बिल्कुल मेडिकल एविडेंसेस के थ्रू हम पेशेंट को पहले असेस करते हैं कि पेशेंट की तकलीफ़ क्या है। उसके अकॉर्डिंग फॉर एग्जांपल किसी पेशेंट को गर्दन का दर्द है तो हम इसमें प्रॉपर डायग्नोसिस करेंगे through test, various test, physiotherapy test होते हैं हमारे। फिर हम पेशेंट को बताते हैं कि अब आप में कौन सा ट्रीटमेंट हम लागू करेंगे। फॉर एग्जांपल क्या वो एक्सरसाइज के थ्रू ठीक हो गए या हमें पहले थेरेप्यूटिकली उन्हें ठीक करना पड़ेगा, जहां हमारा रोल रहता है कि हम उन्हें कैसे ठीक करेंगे।
जी।
तो इसमें हम टेक्निक्स जो डिफरेंट डिफरेंट लगाते हैं, हम स्टार्ट करते हैं मैनुअल थेरेपी, हमारे पास इलेक्ट्रो बेस्ड थेरेपी होती है जो बहुत एडवांस थेरेपी है मशीनरी के थ्रू, उसे कैसे ऑप्टिमाइज़ करना है सिस्टमेटिकली। हमारे पास और टेक्निक्स है जैसे एक्यूपंचर हो गया। हम बात करें आज एडवांस फिजियोथेरेपी की तो हमारे पास स्पाइनल मैनिपुलेशंस आती है, बॉडी एडजस्टमेंट्स आती है, बॉडी रिलैक्सेशन टेक्निक्स आती है। बहुत सारी टेक्निक्स हैं ma'am to make a patient happy and pain free with any medications and any surgical interventions.
जी। यदि हम मानव शरीर की समस्याओं की बात करें डॉक्टर श्रेया, तो हम देखते हैं कि मानव शरीर में कई तरह की समस्याएं आती हैं। तो जब हम फिजियोथेरेपी की बात करते हैं तो क्या ये कहीं स्पेसिफिक किसी अंग के लिए ही जो है ये ट्रीटमेंट रहता है? जैसे हम आमतौर पर सुनने को मिलता है कि घुटनों का दर्द है या बैक पेन है, जो आम लोगों की एक धारणा रहती है कि ये सिर्फ इन्हीं समस्याओं में जो है वो निदान दे सकता है। तो एज अ डॉक्टर आप इसे कैसे देखती हैं कि किन किन समस्याओं का समाधान जो है वो फिजियोथेरेपी में है?
मैम आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा। फिजियोथेरेपी के लिए एक ही शरीर तक ये लिमिटेड नहीं है।
जी।
इसके लिए हम बहुत होलिस्टिक अप्रोच रखते हैं। जैसे कि हम पूरी बॉडी को एज अ होलिस्टिक अप्रोच लेके लेके चलते हैं, जिसमें हम पूरी बॉडी को ईजिली पेन फ्री करने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपको नेक का दर्द है तो ज़रूरी नहीं है उसका कारण सिर्फ आपकी नेक की वजह से आए, वो बैक इश्यूज़ भी हो सकता है, जिस तरह आपका लाइफस्टाइल है, दिनचर्या है, तो हम उसको पूरा कोरिलेट करते हैं मेंटली, इमोशनली, फिजिकली। तो इस हिसाब से हम पेशेंट को पहले पूरा असेस करेंगे, फिर उसके अकॉर्डिंगली हम चलते हैं कि पेशेंट एक लिमिटेड एरिया क्या यही है, वो कहे तो बाजू में दर्द रहा है, पर क्या वो बाजू के कारण आ रही है या वो सर्वाइकल से रिलेटेड है।
जी।
तो ये मैम बहुत ही वाइड पर्सपेक्टिव से हमें देखना पड़ता है, एक बहुत होलिस्टिक अप्रोच हम रखते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है only treatment is for a particular area, एक एरिया तक लिमिटेड नहीं है।
जी।
ये हम हर बॉडी जॉइंट पार्ट्स में हम मदद करते हैं पेशेंट को जिस भी एरिया में उसे दर्द है या फिर वो पीड़ित है।
जी, तो हम कह सकते हैं कि ये किसी एक स्पेसिफिक एरिया तक ही जो है फिजियोथेरेपी वर्क नहीं करती है, आपके पूरे बॉडी पार्ट्स के लिए ही ये वर्क करती है।
हम्म, हम्म।
और जैसे आपने कहा कि हमें पहले उसे समझने की ज़रूरत है कि आखिर रीज़न क्या है।
हाँ जी।
सबसे पहले आप रीज़न तक जाते हो और उसके बाद जिस अंग पर वो इफ़ेक्ट कर रहा है उसके लिए ट्रीटमेंट शुरू होता है।
यस।
आपने कुछ अ, हमें जो है सर्जरी से पहले और बाद की बात भी की थी, तो थोड़ा उसके बारे में भी जानना चाहेंगे कि अगर किसी को किसी तरह की समस्या है और वो किसी सर्जरी के लिए जाने वाला है तो किस तरह से फिजियोथेरेपी जो है वो उसे हेल्प करती है?
देखिए ma'am, फिजियोथेरेपी different different segments में है।
जी।
फॉर एग्जांपल मैं आपको बात करती हूँ, स्टार्टिंग होती है ऑर्थोपेडिक फिजियोथेरेपी से।
जी।
जैसे किसी को मांसपेशियों का दर्द है, से muscle pain, joint pain, surgery के बाद रिहेबिलिटेशन वाला पेन, तो इसमें orthopaedician physiotherapy important role play करेगा।
जी। जी। जी।
जैसे फॉर एग्जांपल दूसरा है हमारा neuro physiotherapist.
Ji.
Neuro physiotherapist patient with brain injury, brain spinal cord injury, तो ये जो स्पाइनल कॉर्ड से रिलेटेड इश्यूज़ है, या जैसे हम कहते हैं पैरालिसिस, जिसको हम लकवा भी कहते हैं, तो ये बच्चों में हमारा हो गया CP, cerebral palsy, muscular dystrophy, तो इसमें न्यूरो फिजियोथेरेपी का रोल रहेगा।
जी। जी।
तो वो उन्हें बताएंगे कि आप इससे कैसे जल्दी से जल्दी उभर के बाहर आएँ। थर्ड हमारे हो गए cardio physiotherapist, heart attacks, BP आजकल इतना कॉमन है जो हम देख रहे हैं, तो इसमें कार्डियो फिजियोथेरेपिस्ट, कार्डियो पल्मोनरी फिजियोथेरेपिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं।
जी।
वो आपको उभारने में, जैसे किसी को अक्यूट हार्ट अटैक आया है तो कार्डियो फिजियोथेरेपिस्ट वहाँ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा कि कैसे उसे दोबारा से ना आए।
जी।
और आज की डेट में जैसे हम देखते हैं विमेन हेल्थ फिजियोथेरेपी बहुत मेजरली और बहुत स्प्रेड हो रहा है ये।
जी।
हम देखते हैं गर्भवती महिलाएं, प्रेग्नेंट वुमेन्स, इसमें प्री नेटल, एंटीनेटल प्रेगनेंसी के पहले कैसी एक्सरसाइज करनी चाहिए, प्रेगनेंसी के बाद कैसी एक्सरसाइज करनी चाहिए, कैसे वो अपने आप को और फिट रख सके।
और लास्ट हमारे आते हैं स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपी, क्रिकेट, फुटबॉल आजकल सब देखते हैं, तो वहाँ पे फिजियोथेरेपिस्ट का बहुत मेजर रोल रहता है। कोई भी प्लेयर इंटरनेशनल हो, नेशनल लेवल पे हो, तो जैसे वो उन्हें चोट लग जाती है, गंभीर से गंभीर चोट, पॉइंट है गेम चल रहा है और at the point you can not go for surgeries, you can not go for anything, तो फिजियोथेरेपी वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
जी।
हमारा जो स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट है वो आएगा, वो within fractions of minutes make patient up and again the patient is on field. तो ये बहुत वाइड रेंज है, इसके बहुत सारे सेगमेंट्स हैं। तो फिजियोथेरेपी हर फील्ड में, जैसे coming back to your question, her field में आगे बढ़ रहा है, तो फिजियोथेरेपी इन सारे सेगमेंट्स में काफ़ी आगे बढ़ चुका है।
जी। जी, तो डॉक्टर श्रेया, हम इससे यही समझ सकते हैं कि जैसे आपने एक एग्जाम्पल दिया कि स्पोर्ट्स पर्सन जो है वो सर्जरी के लिए ना जाकर सिर्फ फिजियोथेरेपी के माध्यम से जो है वो एकदम फील्ड में दोबारा पहुंच जाता है। तो फिजियोथेरेपी जो है काफ़ी हद तक वर्क करती है कि आप जो है सर्जरी की सिचुएशन तक ही ना पहुंचे, आप उससे पहले ही ठीक हो जाएं।
डेफिनेटली
आ, बात करें हम आफ्टर सर्जरी, जो पोस्ट सर्जरी के बाद का जो समय रहता है वो किस तरह का रहता है, उसमें किस तरह से जो है हेल्प करती है फिजियोथेरेपी?
मैम, पोस्ट सर्जरी के बाद तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है ये फिजियोथेरेपी का। फॉर एग्जांपल सर्जरी के बाद हमारी शरीर में वो सेम ऊर्जा नहीं रहेगी, एनर्जी लॉस होगा, बॉडी एक्सेप्टेंस में ही नहीं आएगी कि, कि हम चल पा रहे हैं या हम खड़े भी उठ पा रहे हैं।
जी। जी। जी।
वहाँ पे फिजियोथेरेपी बहुत बेसिक रोल प्ले करता है। अब कॉमन सा बात है कि patient will not able be able to exercise after the discharge, तो हम क्या करेंगे फिजियोथेरेपी उसे चला, तो फिजियोथेरेपी वहाँ से उसकी चेस्ट पीटी होती है, एक फील्ड है इसमें जिसमें हम सक्शनिंग करते हैं कि ब्रीदिंग, सबसे पहले ब्रीदिंग बेसिक के पेशेंट ढंग से सांस तो ले, is he or she able to breathe.
ji. जी। जी।
तो वहाँ से हम फिजियोथेरेपी शुरू करते हैं, धीरे धीरे मोबिलिटी की तरफ चलते हैं, पेशेंट खड़ा उठ रहा है, अपने डेली के एडीएल्स, अपनी डेली की activity, going for a washroom, brushing the teeth, तो ये सारा पोस्ट रिहैब में आता है।
जी, तो हम स्टेप वाइज कह सकते हैं कि धीरे धीरे जो है हम वो आगे की ओर बढ़ते हैं। डॉक्टर श्रेया, बात करें कि फिज़िकल हेल्थ की, आपने हमें स्टेप वाइज बताया है कि हर बॉडी पार्ट को जो है वो इफ़ेक्ट करता है, हेल्प करता है, हम कहें रिहैबिलिटेट करने को, दोबारा से जो है ऊर्जा प्राप्त करने के लिए। यदि हम मेंटल हेल्थ की बात करें, जो आज के टाइम में मुझे लगता है काफ़ी बड़ा एक इशू बन के आता है, तो क्या फिजियोथेरेपी मेंटल हेल्थ में भी हेल्प करता है?
मैम वेरी वेल सेड कि आजकल की डेट में mental health is a challenge for many people.
ji.
तो मैम डेफिनेटली मैंने आपको कहा जैसे कि होलिस्टिक अप्रोच है, आपको पेन है तो ज़रूरी नहीं वो फिज़िकल ही आपको फिफ्टी परसेंट फिज़िकल हो सकता है, पर कहीं ना कहीं जैसे हम अपने पेशेंट्स में भी मैं देखती हूँ मैक्सिमम वो साइकोलॉजिकल होता है। फॉर एग्जांपल हम इसका बहुत कॉमन एग्जांपल ले सकते हैं, I am studying whole day, मैं अपने किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हूँ या फिर मैं अपने पूरे दिन काम में बिजी रहती हूँ, तो वो एक मेंटल स्ट्रेस है जो मेरी बॉडी ले तो रही है, पर क्या वो उतने लेवल पे ले पाती है?
जी।
क्या सिर्फ ये बॉडी पेन्स है या मेंटल पेन भी है? तो इसको कोरिलेट करने पर सी बॉडी, पूरी body full physical mental wellbeing से ही बनती है। तो डेफिनेटली मेंटल हेल्थ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है, क्योंकि यूजुअली हमारी टेंडेंसी ऐसी रहती है कि we live with the pain.
जी।
हमारा, क्योंकि हमारा लाइफस्टाइल ऐसा है, we are all workaholics, everyone wants to earn, go for a work, सबको जाना है।
जी।
तो ये एक ऐसा है कि मेंटली वो चैलेंजिंग हो रहा है, your mind, your body is prepare but your mind is not prepare. Body उसे एक्सेप्ट करे कि मुझे दर्द है, और मेंटली आप बन चुके हो ऐसा कि दर्द ही है तो लेट इट बी.
जी। जी।
तो ये सबसे पहली बात है कि हमें इस चीज़ से थोड़ा एक्सेप्टेंस uh, लानी होगी कि that sometimes it is not physical, it can be mental too, and we should be open.
ji.
हमें खुल के बात करनी चाहिए इसके बारे में कि हमें दर्द है, किस टाइप की दर्द है, किस वजह से दर्द आ रही है और क्यों आ रही है, किसी कारण की वजह से सिम्टम्स आते हैं और कारण जानना बहुत ज़रूरी है। तो मेंटल भी हो सकता है वो, और मैम फिजिकली तो हम फिर बताते ही है।
जी।
तो मेंटली एक एस्पेक्ट रहता है डेफिनेटली फिजियोथेरेपी का कि हम उसे एक होलिस्टिक अप्रोच लेके मेंटली भी देखें।
जी, डॉक्टर श्रेया, जिस तरह से आपने कहा कि हमारा मन जो है ये तो समझ रहा है कि हमें दर्द हो रहा है क्योंकि हमारा शरीर जो है वो बता रहा है कि हमें दर्द हो रहा है, परंतु फिर भी हम उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। हमें लगता है कि हम इस दर्द के साथ जो है वो चल सकते हैं, हम उसे आगे लेके जाते हैं, जो ये एक आम धारणा रहती है लोगों की। तो ऐसे में अगर हमें फिजियोथेरेपी को अपनाना है तो क्या सही वक्त है, किस समय कौन सा ऐसा इंडिकेशन हमें मिल सकता है कि ये सही समय है और हमें जो है फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाना चाहिए? या हम आमतौर पर जिस तरह से देखते हैं कि सिर्फ जो रेफर्ड केसेस होते हैं कि ऑर्थोपेडिक या कोई और केसेस हैं वो ही फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाते हैं। आमतौर पर जैसे अपने मेंटल हेल्थ से रिलेटेड हमें बताया, ऐसे कोई भी लोग जो है वो फिजियोथेरेपिस्ट के पास नहीं जाते हैं। तो एज अ डॉक्टर आप इसे कैसे देखती हैं और क्या कहना चाहेंगी आप?
ये मैम वेल वेल आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि फिजियोथेरेपिस्ट के पास कब आए।
जी।
फिजियोथेरेपी एक एडवांस फील्ड है मेडिकल साइंस की, हेल्थ हेल्थ केयर में आ रहा है।
जी।
ये एक अलग डिपार्टमेंट है, ये इंडियन एसोसिएशन ऑफ फिजियोथेरेपी के अंडर आता है, जिसके इसका मतलब ये है कि ये एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहाँ पे एक पीड़ित या पेशेंट डायरेक्ट डॉक्टर के पास आ सकता है, उसे रेफर रेफरेंस आए well and good, that is always up call, पर आप डायरेक्टली आ सकते हो, पेशेंट पेशेंट डायरेक्टली आ सकता है फिजियोथेरेपिस्ट के पास।
ji.
एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल आपको गर्दन की दर्द है और ये काफ़ी समय से सपोज चल रही है, तो आप इसके लिए सोच रहे हो कि मेडिसिन के थ्रू जाती हूँ और ऑर्थोपेडिशन के पास जाती हूँ, डेफिनेटली वो एक डिपार्टमेंट है which is highly respected department, आप जाइए।
जी। जी।
पर आप डायरेक्टली फिजियोथेरेपिस्ट के पास भी आ सकते हैं और अपनी आप पूरी जांच, पूरा आपको जांच किया जाएगा, आपको पूरा डायग्नोसिस किया जाएगा और थेरेप्यूटिकली Without any medications, without any surgical interventions आपको बताया जाएगा कि दर्दें क्यों आ रही है, किस वजह से आ रही है।
जी।
तो फिजियोथेरेपी तो मैम आप आ, किसी भी कोई भी पेशेंट कभी भी आ सकता है अपनी दर्दों से बचने के लिए विदाउट एनी सेकंड थॉट के uh, कोई साइड इफ़ेक्ट है फिजियोथेरेपी का, क्योंकि यूजुअली ऐसा होता है दवाइयाँ खानी पड़ेगी। फिजियोथेरेपी में हम कोई हैवी डोसेजेस नहीं देते हैं, मल्टीविटामिन्स होते हैं जो ऑलरेडी हमारे शरीर को असेंशियल होते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है मल्टीविटामिन्स के।
जी।
और इसमें हम आपके थोड़े थोड़े बहुत टेस्ट वगैरह कराते हैं, आपका विटामिन डी थ्री चेक करवा दिया, आपका थोड़ा बी ट्वेल्व चेक करवा दिया और test required as per patient need.
ji.
तो इसमें हम कभी भी पेशेंट हमारे पास आ सकता है, अपनी दर्द बता सकता है और हम उसको उस हिसाब से हेल्प कर सकते हैं। और वो ये इंटरवेंशन बहुत ज़्यादा नॉर्मल that any one, कोई भी नॉर्मल से नॉर्मल पेशेंट डायरेक्ट फिजियोथेरेपिस्ट के पास कभी भी किसी भी किसी भी कारण दर्द की वजह से आ सकता है।
जी। डॉक्टर श्रेया, जिस तरह से आज हमारा जो लाइफस्टाइल है वो काफ़ी बदल चुका है, ऐसे में हम अपने शरीर पर जो है वो बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि हम दर्दों का इंतज़ार ना करें और उससे पहले ही जो है वो फिजियोथेरेपिस्ट के पास जो है एक तरह से हम पहले ही उनसे कंसल्ट करें कि किस तरह से हमारी जो लाइफस्टाइल है वो एक प्रॉपर वे में चले और हमें आने वाले समय में जो है किसी तरह की प्रॉब्लम हो ही ना?
डेफिनेटली मैम, ये सबसे पहले तो हमें एक जो सेटअप है, मेंटल सेटअप है कि हमने एक्सेप्ट कर लिया हमें दर्द है, it's okay.
जी।
सबसे पहले तो हमें ये असाइड रखना होगा, दूर रखना पड़ेगा और हमें इसके लिए एक अप्रोच रखनी पड़ेगी कि I am in pain, I should go, मैं अपना लाइफस्टाइल दर्दों में क्यों जीऊँ, क्योंकि हमारे पास आज की डेट में फैसिलिटीज़ है, we have wide, India has like wide variety of treatments और पेशेंट इसमें डायरेक्टली हमारे पास आ सकता है।
जी। जी। जी।
तो हम इसमें इनको प्रिवेंशंस बता देंगे कि आपको फॉर एग्जांपल आपका लैपटॉप बेस्ड जॉब रहता है, कॉर्पोरेट सेक्टर में लैपटॉप बेस्ड जॉब रहता है, mobile phones, cameras and everything is on twenty four hours.
जी।
तो आपको एक मानसिक मेंटली आप बन चुके हो कि मेरा काम है तो चलेगा दर्द क्योंकि मैंने वो किया है, नहीं, आप आइए, आप फिजियोथेरेपिस्ट से आ, अपना डायग्नोसिस करवाइए।
जी।
आपको फिजियोथेरेपिस्ट डेफिनेटली एक अच्छा सा व्यू देगा कि आपको एक्सरसाइज के थ्रू आपका लाइफस्टाइल पूरा वो मेंटेन करके बताएगा कि ये एक्सरसाइज अब करनी है, कब करनी है, और साथ में एक्सरसाइजेज एज अ होमवर्क रहेगा पेशेंट के लिए। सबसे पहले फिजियोथेरेपिस्ट उसे ट्रीट करेगा थेरेप्यूटिकली, जैसे मैंने आपको बताया इलेक्ट्रोथेरेपी या फिर जो हम करते हैं टेक्निक्स अपनाते हैं।
जी।
उसके बाद अगर पेशेंट को दोबारा दर्द भी आता है तो उसकी इंटेंसिटी बहुत कम होती है, उसको प्रिवेंशन हमने पहले ही कर लिया होता है। It's like preventing before it gets worse.
जी।
तो डेफिनेटली ये किसी भी, जैसे आपने पूछा कि दर्द होने का इंतज़ार ना करे, पहले ही आ जाए और अपने आप को स्टार्टिंग के जब आपको लग रहा है something is wrong with you, talk and come to a physiotherapist.
जी। जी। जी, तो अगर हम शुरुआती समय में ही आ जाते हैं तो मुझे लगता है उससे ज़्यादा लाभ हमें मिल सकता है। डॉक्टर श्रेया, बात करें किसी भी ट्रीटमेंट की रेगुलरिटी की, आमतौर पर हम देखते हैं कि जैसे ही हमें थोड़ा आराम मिलता है तो हम उस ट्रीटमेंट को वहीं छोड़ देते हैं। तो ऐसे में एज अ डॉक्टर आप इसे कैसे देखते हैं, कितना ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने ट्रीटमेंट को जो है वो कंटिन्यू रखें, पूरा लें और जिससे आपको जो वो लाभ है वो परमानेंटली रहे, ये ना हो कि वो कुछ समय तक ही आपको मिले।
ये मैम जैसे फिजियोथेरेपी में सेशंस होते हैं, पर सेशंस यूजुअली पेशेंट की कंडीशन को देख के ही हम सेशंस लेते हैं।
जी। जी।
किसी का अक्यूट स्टेज है, थोड़ा थोड़ा है, तो डेफिनेटली वो एक दो सेशन में अपने आप को he is like I am fit, he और she is like I am fit, I am good to go.
ji.
नहीं, ये भी ऐसा ही है जैसे दवाई आप तीन टाइम लेते हैं, सेशन अगर आपको तीन से चार कहे गए हैं, आप फिजियोथेरेपिस्ट की राय लीजिए, उन्होंने आपको मेंटेनेंस फेज पे रखा है कि आप वीक में एक बार आ सकते हैं, तो आप जाइए, अपना इलाज प्रॉपर तरीके से कराइए ताकि आपको बार बार वही स्टेज पे ना आना पड़े कि मैंने ट्रीटमेंट हाफ छोड़ दिया है, ना मुझे पूरा असर हुआ है, ना मुझे आधा असर हुआ है।
जी।
तो ट्रीटमेंट प्रॉपर लेना is very important. Sessions low, required जो फिजियोथेरेपिस्ट के ने आपको गाइडलाइंस दी है, जो बताया उसे फॉलो करो, तो definitely you will be pain free, you will be medicine free.
तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो हमारा ट्रीटमेंट है उसे हम प्रॉपर लें।
Yes
जैसे हम मेडिसिन लेते हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी उसका लाभ जो है वो पूरा मिल सकता है। डॉक्टर श्रेया, आपने महिलाओं के स्वास्थ्य की बात की। हम देखते हैं कि महिलाएं बहुत सारी समस जो उनकी शारीरिक समस्याएं होती हैं उससे जूझती हैं, चाहे वो गायनी की किसी भी तरह की समस्या है, गर्भवती महिलाएँ हैं, या फिर हम कहें कि जो है सी सिजेरियन जो है सेक्शन के बाद जो है वो काफ़ी तरह की समस्याओं का उन्हें सामना करना पड़ता है। तो क्या फिजियोथेरेपी में उनके लिए भी कुछ है जिससे उन्हें हेल्प हो सके और जिससे वो जो है अपने कार्य को बेहतर तरीके से कर सके?
मैम, विमेन और महिलाओं के लिए बहुत इम्पोर्टेंट रोल है फिजियोथेरेपी का।
जी।
विमेन बॉडी एक बहुत स्पेशल और ब्यूटीफुली डिज़ाइन बॉडी है, which has very amount of strength, strong and they are like perfect in any which ways. पर जैसे हम देखते हैं वो लापरवाही भी है, because they are like उनका एक लाइफस्टाइल वैसा है कि I am the last priority.
जी।
तो मैं चाहती हूँ महिलाएं अपने आप को सबसे पहले प्रायोरिटी पे रखें।
जी।
अगर उन्हें दर्द है, जैसे आपने कहा गर्भवती महिलाएं, प्रेग्नेंट वुमेन्स, और वो प्रेगनेंसी इजी डील नहीं है।
जी। जी।
आप एंटीनेटल और पोस्ट नेटल एक्सरसाइजेज पे अगर हम फोकस करें तो आपको ये बहुत मदद करती है। सी सेक्शन की आप बात कर रहे हैं, सी सेक्शन में विमेन को आठ आठ नौ नौ साल तक कंटिन्यूस पेन है and sometime it goes for a life long.
जी।
तो इसके लिए फिजियोथेरेपी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है कि वो पहले ही आए और हमसे फिजियोथेरेपी की जैसे हम एक्सरसाइजेज बता रहे हैं उन्हें सीखे। तो ये डेफिनेटली एक बहुत मेजर मीडियम है कि विमेन शुड कम, चाहे वो working, not only pregnant, working womens जो हमारे जिनका लाइफस्टाइल बहुत हेक्टिक है, we called work workaholic women, तो डेफिनेटली वो आए, अपना ट्रीटमेंट ले, मसल रिलैक्स करे।
ji. जी।
अगर उनको लग रहा है पेन भी नहीं है तो मसल फिजियोथेरेपी का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ये मसल रिलैक्स टेक्निक्स भी होती है where your muscle get stronger better through exercises, through therapeutic interventions.
जी, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो महिलाएँ हैं, चाहे वो वर्किंग हो या घर पे अपना कार्य करती हों या फिर किसी भी तरह की और उन्हें समस्याएँ हों, तो वो पहले ही फिजियोथेरेपिस्ट के पास आएँ और जिस तरह से वो उनसे सलाह ले सकती हैं और उसका लाभ प्राप्त कर सकती हैं।
हाँ जी।
डॉक्टर श्रेया, बात करें अवेयरनेस को लेकर फिजियोथेरेपी के प्रति, तो वो आप कैसे देखती हैं लोगों में कि लोग कितने अवेयर हैं और आप कितना इसे ज़रूरी मानती हैं कि यदि हमें स्वस्थ रहना है, अपना जीवन जो है वो अच्छे से जीना है, तो उसमें फिजियोथेरेपी बहुत ज़्यादा हेल्प भी करेगा, तो ऐसे में अवेयर होना कितना ज़रूरी है?
फिजियोथेरेपी की अवेयरनेस बहुत इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट एस्पेक्ट है एज अ मेडिकल साइंस के थ्रू, क्योंकि हमारा जो नज़रिया फिजियोथेरेपी के थ्रू रहा है वो एक सिंपल सा रहा है कि एक्सरसाइज ही होगी।
जी।
फिजियोथेरेपी में सबसे पहले एक जो होगा इसमें दर्दों का इलाज हो रहा है, आपका पेन मैनेजमेंट हो रहा है।
जी।
अगर आपके पास सपोज फॉर एग्जांपल गर्दन की दर्द है, कमर की दर्द है, घुटनों की दर्द है, तो आप उसमें दर्दों में एक्सरसाइज कैसे करेंगे?
जी।
तो डेफिनेटली फिजियोथेरेपिस्ट आपको सबसे पहले बताता है कि इसके थेरेप्यूटिकली इंटरवेंशंस कब करनी है, कैसे करना है, और फिजियोथेरेपिस्ट आपको ट्रीट करता है। तो इसमें अवेयरनेस का ये ज़रूरी है, it's not only exercise, it is a full treatment जिसमें फिजियोथेरेपिस्ट आपको प्रॉपर एविडेंस प्रैक्टिस डायग्नोसिस के थ्रू बताता है कि ये आपकी बीमारी है, इसके कारण आपको दर्दें आ रही है और हम इसके लिए आपके आपको बेटर करने के लिए ये ये इलाज कर सकते हैं। तो ये अवेयरनेस में ज़रूर आता है। Physical therapy is not just exercise, it's it is much more than it. ये बहुत वेराई बहुत वाइड फील्ड है जिसमें आपको बहुत सारी मेथडोलॉजी के थ्रू ठीक किया जाता है।
जी, तो हम कह सकते हैं कि यदि हम इसको अच्छे से समझें, अपनाएं, तभी हम इसका लाभ प्राप्त कर सकते हैं। डॉक्टर श्रेया, मैं चाहूँगी कि जो हमारे दर्शक आपको देख रहे हैं उन्हें आप ज़रूर कोई मैसेज दें कि किस तरह से वो फिजियोथेरेपी से लाभ प्राप्त कर सकते हैं।
uh, मेरा मैसेज सारे दर्शकों के लिए यही है कि वो दर्दों के सहारे ना जिए और वो जल्दी जल्दी अपना इलाज कराए और पेन फ्री रहे।
जी। जी, डॉक्टर श्रेया, आज आप कार्यक्रम में आई और फिजियोथेरेपी से संबंधित हमें इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
Thank you ma'am, thank you.
आज कार्यक्रम में हमारे साथ थी फिजियोथेरेपिस्ट श्रेया शर्मा जी, जिनसे हमने जाना कि किस प्रकार फिजियोथेरेपी के माध्यम से हम संपूर्ण शरीर लाभ जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। आज कार्यक्रम में बस इतना ही, एक नए विषय के साथ फिर हाजिर होंगे, तब तक हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।